आप सबको जय मसीह की। प्रियो, हमारी ये दिली इच्छा है कि आप परमेश्वर के द्वारा प्रतिदिन बहुतायत से आशीषों को प्राप्त करते जाएं। आज हम वचन से देखेंगे एक बार फिर से यूहन्ना की पुस्तक उसका 15 अध्याय 16 और 17 पद। तुमने मुझे नहीं चुना परंतु मैंने तुम्हें चुना है और तुम्हें नियुक्त किया कि तुम जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे कि तुम मेरे नाम से जो कुछ पिता से मांगो वो तुम्हें दे। इन बातों की आज्ञा मैं तुम्हें इसलिए देता हूं कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो। प्रियो, जबकि हम इन बातों पर मनन कर रहे हैं, पिछले अध्ययन में हमने इस बात पर मनन किया था कि परमेश्वर की इच्छा ये है कि हम बहुत सारा फल लेकर आए, हम आश्रित हों, हम सफल हों, हम परमेश्वर की चंगाई को, उसके उपायों को, उसके रास्तों को, उसकी महिमा को हम प्राप्त करते चले जाएं। परमेश्वर की इच्छा है हम बहुत तायत से फल को लेकर आने पाए। वो हमको एक ऊंचे स्तर पर लेके जाना चाहता है, वो अपनी महिमा में हम सबको खड़ा करना चाहता है। पर प्रियो, आज हम एक और कदम आगे बढ़ेंगे, एक और कदम, एक और कदम हम आगे बढ़ेंगे और परमेश्वर की एक विशेष बात को समझेंगे। परमेश्वर की नजर में जो बहुत सारा फल लेकर आने की जो बात है, परमेश्वर चाहते हैं कि जबकि वो हमको ऊंचे पर लेके जा रहे हैं, अपनी महिमा में खड़ा कर रहे हैं, तो हमारे द्वारा और भी बहुत सारे लोग परमेश्वर के पास में आने पाए। वो हमको इसलिए ऊंचे पे खड़ा कर रहा है कि हम बहुतों को ऊपर की ओर खींच ले। वो हमको अपनी महिमा में इसलिए खड़ा कर रहा है कि हम बहुत सारे लोगों को उनके निचले स्तरों से निकाल कर परमेश्वर की महिमा तक पहुंचा दे। और ये तभी संभव है, इस इच्छा को परमेश्वर की पूरी करना तभी संभव है जब प्रियो हम परमेश्वर के समान एक दूसरे से प्रेम करेंगे। हम परमेश्वर के वचन से देखेंगे यूहन्ना की पहली पत्री उसका 4 अध्याय और उसका 12वां पद। वहां ऐसा लिखा है, परमेश्वर को कभी किसी ने नहीं देखा। यदि हम आपस में प्रेम रखें तो परमेश्वर हम में बना रहता है और उसका प्रेम हम में सिद्ध हो गया है। एक बार फिर से पढ़ूंगी, परमेश्वर को कभी किसी ने नहीं देखा। यदि हम आपस में प्रेम रखें तो परमेश्वर हम में बना रहता है और उसका प्रेम हम में सिद्ध हो गया है।
यदि प्रियो हम परमेश्वर के कहलाते हैं तो ये आवश्यक है कि हम उसके जैसे हो जाएं, जैसे पिता वैसे उसकी संतान। यदि परमेश्वर, प्रभु परमेश्वर हमारा परमेश्वर है तो उसके जैसा हमें होना आवश्यक है। हमें भी उसके समान एक दूसरे से प्रेम करना है। और यदि हम सच में परमेश्वर पर विश्वास करते हैं और उसके कारण हम एक दूसरे से भी प्रेम करते हैं, तो प्रिय परमेश्वर का वचन में ऐसा लिखा है, इसके मतलब तब परमेश्वर का प्रेम हम में सिद्ध हो गया। अगर हम परमेश्वर से प्रेम रखते हैं और वो प्रेम जो हम रखते हैं और उसको हम ऐसे दिखाते हैं, पर यदि वो प्रेम हम आपस में एक दूसरे को करके दिखाते हैं, इससे जाहिर होता है कि हम परमेश्वर से प्रेम करते हैं। पर यदि वो केवल शब्द है कि हाँ परमेश्वर हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, हम आपके पीछे चलना चाहते हैं, हम आपकी आज्ञाओं को मानना चाहते हैं, हम आपकी इच्छा पूरी करना चाहते हैं, तो प्रियो ये शब्द हैं, हाँ आपके दिल वाले शब्द हैं, पर यदि वो कर्म के साथ में, एक दूसरे के साथ में, प्रेम के साथ प्रकट हो रहा है, हम एक दूसरे से प्रेम कर रहे हैं, उनकी हर परिस्थितियों में, उनकी हर कमियों में, उनकी हर घटियों में हम उनको वैसे देखना चाह रहे हैं जैसे कि हम खुद को देखते हैं, तब ये प्रेम सिद्ध होता है। जैसे हम अपनी कमी घटियों में सोचते हैं कि हाँ परमेश्वर हम पर दया करे, वो हमें इन बातों से निकाल ले, वो भी हमको अपनी महिमा में खड़ा करे। और जब ऐसी विचारधारा अपने दूसरे लोगों के लिए भी रखते हैं तो हम अंदर परमेश्वर के प्रेम को अपने पाते हैं। परमेश्वर हमको प्रियो अपने समान होते देखना चाहते। उसकी इच्छा बहुतायत से ये है हम उसके जैसे हो जाए, हम उसके जैसे हो जाए। इसीलिए पिता परमेश्वर ने यीशु मसीह को हमारे लिए भेजा एक उदाहरण के रूप में, एक उदाहरण के रूप में कि हम यीशु के समान हो जाएं। जैसे यीशु मसीह ने पिता से प्रेम करने के कारण पिता की इच्छा को पूरा किया, यहाँ तक कि मृत्यु को भी सह लिया। प्रभु परमेश्वर ये भी चाहते हैं हम भी वैसे ही अपने परमेश्वर से प्रेम करें, हम भी वैसे ही जैसे यीशु ने हम सबसे प्रेम किया, हम भी एक दूसरे से प्रेम करें। और ये प्रेम तभी सिद्ध होता है जब वो कर्मों के द्वारा प्रकट होता है। जैसे हम निचले स्तरों में कई बार रहते हैं, हमें परमेश्वर की सहायता चाहिए होती है, वैसे उन लोगों को भी जो हमारे चारों ओर रहते हैं उनको भी हमारी सहायता चाहिए होती है। और प्रियो हमारा प्रेम तभी और असरदायक होता है जब हम उनकी भी कमी घटियों में उनके लिए प्रार्थना करते हैं, उनके लिए प्रार्थना करते हैं। क्योंकि अभी हमने जो पढ़ा अभी यूहन्ना 15 उसके 16-17 पदों को पढ़ा हमने, और उसमें इसलिए ऐसा यहाँ पे साफ साफ लिखा है, अभी हमने पढ़ा कि तुमने मुझे नहीं चुना परंतु मैंने तुम्हें चुना है और तुम्हें नियुक्त किया कि तुम जाकर फल लाओ और तुम्हारा फल बना रहे, कि तुम मेरे नाम से जो कुछ पिता से मांगो वो तुम्हें दे। इन बातों की आज्ञा मैं तुम्हें इसलिए देता हूं कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो। जो हमको प्रार्थना करके प्राप्त करने का जो अधिकार मिला है, मांगने का अधिकार मिला है, वो केवल इस बात के लिए नहीं प्रियो कि हमारी खुशियां पूरी हो जाएं, हमारी आवश्यकताएं पूरी हो जाएं, हम चंगे हो जाएं। परमेश्वर पिता, ओ हालेलुया, वो हमको अपने समान देखना चाहता है, वो हमें यीशु मसीह के समान देखना चाहते हैं और वो चाहते हैं हम भी दूसरों के लिए प्रार्थना करें, उनकी घटियों में, उनकी निर्बलताओं में, उनके आंसुओं में हम उनके संग खड़े हों और उनके लिए प्रार्थना करें। ऐसे हमको उन कठिनाइयों में परमेश्वर की सहायता चाहिए होती है, हम भी उन लोगों के लिए उन कठिनाइयों में परमेश्वर की सहायता को मांगें और उनके लिए उनकी निर्बलताओं में उनके लिए परमेश्वर के बल को मांगें और वो हिम्मत पर हिम्मत पाते चले जाएं। एक और पद को मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगी और वो ऐसा लिखा है, दूसरा पतरस उसका पहला अध्याय उसका 7 पद। और भाईचारे पर और भक्ति पर भाईचारे की प्रीति और भाईचारे की प्रीति पर प्रेम बढ़ाते जाओ, क्योंकि यदि ये बातें तुम में वर्तमान रहें और बढ़ती जाएं तो तुम्हें हमारे प्रभु यीशु की पहचान में निकम्मे और निष्फल ना होने देंगी। यदि हम अपने भाईचारे की प्रीति पर प्रेम बढ़ाते जाएंगे, हम एक दूसरे को अपना कहते हैं, पर यदि प्रेम पर ये रिश्ते आधारित हो जाएं और हम उसमें लगातार काम करते जाएंगे तो प्रभु का वचन ये कहता, बल्कि उसमें लिखा है यदि हम उसमें बढ़ते जाएंगे और ये बातें हमें वर्तमान रहें, हमेशा बनी रहें, आंसुओं में, कठिनाइयों में, गलतियों में, जब ना क्षमा करने का मन करता है उन समयों में भी, सुधार के समयों में, उनकी निर्बलताओं के समयों में, यदि परमेश्वर का वो प्रेम हमें हर परिस्थिति में बना रहे तो प्रभु का वचन ऐसा कहता है कि वो बातें हमें प्रभु यीशु मसीह की पहचान में निकम्मे और निष्फल होने नहीं देगी। प्रियो, जो भी कुछ हम आशीषें प्राप्त करते हैं वो केवल हमारे अपने व्यक्तिगत जीवन के लिए होती हैं और उसकी भी एक सीमा होती है, एक समय होता है। पर जब हम लोगों को अपने समान देखना चाहते हैं, जब हम लोगों को ओ परमेश्वर के उस प्रेम में बदलता और बढ़ता और आशीष होते होते हुए जब हम देखना चाहते हैं और उसके लिए कार्य करते जाते हैं, उनके लिए प्रार्थना करते जाते हैं, उनके लिए खड़े रहते हैं, उनको वो अनुग्रह देते हैं जिस अनुग्रह से हमारा उद्धार हुआ है। तो प्रियो, परमेश्वर का वचन में ऐसा लिखा है, वो बातें हमें प्रभु यीशु मसीह की पहचान में लाके खड़ा करती हैं। वो बातें हमें ऐसे फल लाने के लिए मदद करती हैं, वो फल जो कि हमेशा के लिए बना रहता है। और वो फल कैसे? जब हम लगातार उनके लिए प्रार्थना में रहते हैं, अपने प्रियों के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने शहर के लिए, अपने प्रदेश के लिए, अपने देश के लिए, जब लोगों के लिए निरंतर प्रार्थना में लगे रहते हैं और वो परमेश्वर से बल पाते जाते हैं और एक दिन वो हमारे समान परमेश्वर के कहलाते हैं और वो एक दिन परमेश्वर के सामने खड़े होने पाते हैं। ऐसे प्रियो, जब हम परिश्रम करते हैं तो हमारा फल हमेशा के लिए बना रहता है। हम निरंतर प्रार्थना में रहते हैं, निरंतर लोगों को अपने समान परमेश्वर के सम्मुख खड़ा होने की इच्छा रखते हैं और उसमें काम करते जाते हैं। प्रभु की इच्छा यही है प्रियो, यही हमारे लिए परमेश्वर की इच्छा है कि हम परमेश्वर के ऐसी अद्भुत इच्छा को अपने जीवन के द्वारा पूरी करने पाए, कि हम बहुत सारा फल लाएं और हमारा फल हमेशा बना रहे। और इसलिए पिता ने हमें ये अधिकार दिया कि जो कुछ हम पिता से यीशु के नाम से मांगेंगे वो हमको दिया जाएगा। और ये अधिकार हमको इसलिए दिया है क्योंकि हम इसी कार्य को करने के लिए बुलाए गए हैं। और हमारा प्रेम जो परमेश्वर के प्रति है वो इसी बात से प्रकट होता है जब हम आपस में एक दूसरे से प्रेम करते हैं और उनको अपने समान परमेश्वर की महिमा में देखना चाहते हैं। अपनी आंखों को बंद करेंगे और प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते हैं प्रभु, जबकि आप हमको प्रतिदिन एक उत्तम चरित्र देना चाह रहे हैं, जबकि आप हमको प्रतिदिन अपने समान, यीशु के समान बनाना चाह रहे हैं। हम आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु, जबकि हम हमारे जड़ों में, हमारे स्वभाव में अपने प्रेम को बसा देना चाहते हैं। प्रभु हम सबकी मदद करें कि हम अपनी हर कड़वाहटों के ऊपर, ना क्षमा करने के क्षेत्रों के ऊपर आकर, उस कठोरता के ऊपर आकर हम आपके प्रेम को अपने जीवनों में वो जगह दे सकें जिसके द्वारा बहुत सारे लोग बचाए जा सकें, उन प्रार्थनाओं को कर सकें ताकि लोग अपनी निर्बलताओं में बल को प्राप्त करके हमेशा के लिए आपके हो जाएं। प्रभु हम सबकी मदद करें कि हम यीशु के समान हो सकें। इस प्रार्थना को मैं यीशु मसीह के नाम से मांगती हूँ, आमीन, आमीन, आमीन। प्रभु के प्रेम में बने रहें प्रियो, और बहुत सारा फल लेकर आए। यीशु के नाम में आपको आशीष मिले। जय मसीह की।